हे फैंबली वेलकम बैक टो मैं चैनल शिल्पा फेशन हाउज में उमीद करती हूँ आप सभी स्वास्ता और बहुत जादा ही मस्त होंगे आज मैं आपके लिए मीशो से अंडर 300 में बहुत ही प्यारे-प्यारे कुर्ती लेके आई हूँ और कुर्तास लेके आई हूँ तो जल नेक में बहुत यह अच्छी वाइट कलर के उनोने पाइपिंग करके दिये साथ में स्लीव्स जो है अलबो तक किया रही है और पूरी स्लीवस वे बहुत ही अच्छी उन्होंने गाज़री कलर के एंब्रॉई डिया जिससे कुर्टे के फिनिश इंग बहुत इच्छी लग साथ में ना पूरे कुर्ते पे ना साइट स्लिड में मतलब उपर से न पूरे में एमरोइडी करके दिए लीवस वाली तो पूरे नीचे तक कि हमको एमरोइडी करके दिए जिससे कुर्ता बहुत अच्छा लग रहा था साथ में दोनों साइट से स्लिड प्रोवाइड हो रही तो इसका भी स्क्रीन पर प्राइज में मैंशन कर दूंगी तो आप देख लीजेगा अब बढ़ते हम नेक्स्ट वन कुरते की साइट्स वन कुरता जो है बहुत ही अच्छा फ्लोरल प्रिंट पर मैंने यलो कलर का पिक करा और यह कुछ इस टाइप का एक्चुली मैंना इसम फुल-उन कॉटन ब्लाइड माटेरियल में आरहा है इसमें हमको मैडरी नेक मिल रहे है यह 3-4 स्लीज मिल रहे है स्लीज में हलका सवने शट की तरह से फोल्ड कर के दिया है बाकी कुरता ना पूरा ही प्लेन इसी टाइप से फ्लोरल प्रिंट के साथ आरहा है हमको मैडरी नेक दिये जिसमें हलका साइड स्लीट है और पूरे कुरते पे इस टाइप की वोडन बटन हमको लगा के दिये बट यह फंक्शनल नहीं है इसी शोपीस के लिए दे रखा है साथ में दोनों साइट से हमको स्लीट प्रोवाइड हो रही है और इसका कॉटन फैबरिक बहुत साथ में फ्रंट साइट पर भी उन्होंने एक प्रोवाइड कर यह जिससे कुर्ता बहुत अच्छा लग रहा है ओवर ओल कुर्ते की मुझे ना पर्सनली फ्लोरल प्रेंट ना यलो पर इस टाइप की रैड और पिंक कलर का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगा है और कॉ बहुत ही अफिटिबल प्राइज में आज का हॉल हमारा पुरा 300 में और यह बिल्कुल भी ट्रांजी नहीं तो गो फॉर इट अगर आपको यह कलर पसंद नहीं तो कोई दूसरा भी पिक कर सकते हो बहुत ही अफिटिबल प्राइज में अब बढ़ते हम नेक्स्ट वन कुर करके दिए आप खुद देखें कितनी प्यारी डिटेलिंग के साथ करके दिया है योग पोर्शन पर सेम वही थ्रैड वक करके दिया है हमको जो आफ्टर वाश निकलने का कोई चांस नहीं है और वाइट कलर के थ्रैड से करके दिया जिससे बहुत जादा ही कुरता साथ में दोनों साइट सेमको स्क्रेट मिल रही है बैक साइट से बात करें तो बैक साइट से पूरा ही प्लेन है और लैंद की बात करें तो यह अफकॉस मुझे कॉर्ट लैंसे हलका से नीचे था ओवर और और प्राइस के अकॉर्डिंग बहुत अच्छा है मस्ट में मैंने पिक करा है 3-4 स्लीव आ रही है जिसमें गोल्डन कलर की गोटा पिट्टी की इस टाइप की डिटेलिंग है योग पोर्शन की बात करें तो यह हमको राउंड नेक वित हलका सा स्लेट आ रहा है L साइस पिक करा है बट यह हलका सा टाइट था मतलब कमफर्टेबल था मुझे साथ में योग पोर्शन पर पूरा ही गोल्डन थ्रेड से सिक्वेंस वर्क को टक करके दिया जो बहुत ज़्यादा हाइलाइट हो रहा है इसका ना आट सिल्क फैबरिक है बट हलका सा धूपचाओ वाला फैबरिक है साथ में ना पूरा ही कुर्टा प्लेन आ रहा है दोनों साइट से हमको स्लेट मिल रही है नीचे भी उन्होंने ना दो गोटा पट्टी की इस टाइब की बॉर्डर लगा के दिये जिससे ना कुर्टा नीचे से भी हाइलाइट हो रहा है इसका डाक पिंग कलर है इसमें भी ना तीन चार कलर उप्शन थे बट मैंने ये कलर को पिक करा है बैक साइट से बात करें तो बैक साइट से पूरा ही प्लेन आ रहा है इस टाइब से जो बहुत अच्छा लग रहा है आठ सिल्फ फैबरिक है तो आफकोस आपको स्क्रीम पर शुकर दूंगे तो देख लीजिए अब बढ़ने से पहले अभी तक आपने मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटबर से सब्सक्राइब कर लीजिए प्रेस दी लाइक बटन बैल आइकन को भी हिट करना ना भूले अगर आप इस ट्राइब के हॉल वीडियो और वाच करना चाहते तो प्लीज लाइक शेर सब्सक्राइब करना ना भूले और एक चोटा सा कॉमेंट जरू कीजिएगा कि आज का हॉल वीडियो आपको कैसा बात करें तो राउंड नेक आ रहा है जिसमें हलका सा स्लेट है फैबरिक की बात करें तो यह भी फूल-उन कॉटन ब्लैंड मेटेरियल का है ठीफो स्लीज आ रही है और बाकि पूरे कुरते पे जो आपको वाइट कलर का दिख रहा है यह पूरा ही थ्रैड करके दिया पू पूरे को स्लेट प्रोवाइड हो रही है लेंद की बात करें कुटे की तो यह भी मुझे ना नील एंसे हलका सा नीचे था बैक साइट से बात करें तो बैक साइट से पूरा ही प्लेन इस टाइब से आ रहा है बहुत ही अफ़िबल प्राइज में इतना अच्छा कुरता रि कर रहा है एक्चली में इस कुर्थी डुपट्टा और बॉटम वेर आ रहा है तो इस कुर्थे सैट का हॉल वीडियो ना एक आइकन बटन आ रहा होगा अगर आप इसको प्रैस करेंग तो डायरेक्ट इस हॉल वीडियो को वाच कर सकते हैं साथ में डिस्क्रिप्शिन बॉ इसमें राउंडनेक आ रहा है 3-4 स्लीव आ रही है स्लीव में बहुत ही अच्छी सिल्वर कलर की गोटपट्टी की बॉडर करके दिये बाकी पूरा ही कुर्था लहरिया पैटन पे आ रहा है साइस की बात करो तो इसमें मैंने एलसा इसको पिक कर रहा है इसका फुल ऑन कॉ सेरियल आ रहा है तो बहुत ही कमफटीबल होता है रेनी समर किसी भी सीजन में वेयर कर ये बहुत ही कमफटीबल होता है साथ में योग पोर्शन पे पूरा ही अम्ब्रोइडी करके दिया उन्होंने सिकन्स वर्क विद फैड से जो बहुत ही अच्छा लग रहा है इसका यो से बात करो तो सेम वही लहरिया पैटन की साथ मिल रहा है एक्चुली मेना यह कुरता परसनली मुझे बहुत अच्छा लग रहा है और इसमें न दो ही कलर ऑप्शन है अगर आपको यह कलर ऑप्शन पसंद नहीं तो एक पिंग कलर का ऑप्शन है तो वह भी आप पिक कर सकते ह है तो इसका भी एक्जिक्ट प्राइज में आपको स्क्रीम पर मेंशिन कर दूंगी तो आप देख लीजेगा अब बढ़ते हम नेक्स्ट वन कुरते के साइट जो है बहुत ही मस्त वैसे भी आज का पूरा ही हॉल मीशो से अंडर 300 में तो जो नेक्स्ट वन है यह कुछ इस का पिकर रहा है इसमें भी राउंड नेक आरा है 3-4 स्लीव आ रही है पूरा ही कुछता स्ट्रेट कुरता है सिंपल कुछता है इसमें एक ही कलर ओप्शन ता और जो आपको ग्रे कलर का दिख रहा है पूरा ही प्रिंटेड और जो बहुत ही अच्छी प्रेंट दिख रही ब्लैक कलर की ये भी पूरा ही प्रिंटेड है, ओवरॉल कुरता पूरा ही प्रिंटेड आ रहा है, फैबरिक की बात करें तो ये भी फुल-on cotton blend material का है, दोनों साइट से हमको slit आ रही है, लेंद की बात करूँ तो ये मेरी नी लेंद से हलका सा नीचे था, मेरी height 5-4 है, बैक साइट से बात करें तो बैक साइट से पूरा ही प्लेन आ रहा है, हलका सा ये कुरता ना transient हो सकता है, बिकाज अब वाइट कलर हलकी से transient होते हैं, बट ट्रायन हॉल में मैंने को भी लाइनिंग नहीं डाली क्योंकि इसका बहुती अच्छा थिक वाला cotton fabric है और बहुती अंडर बजेट है तो गो फॉर इट अब अटेम नेक्स्ट वन प्रड़क के साइट एक मैंने ना बहुती अच्छा पैरेट ग्रीन कलर का कुरता पिक करा है कुछ इस टाइब का है मुझे उमीद नहीं थी इतने कम प्राइज में इतना अच्छा कुरता रिसीव होगा तो इसकी बात करें तो इसमें भी राउंड नेक आ रहा है ये स्लीव लैस पैटन में आ रहा है इसमें आलग से भी कोई स्लीव नहीं आईए इसके भी fabric की बात करें तो full on cotton blend material का है साथ में ना इसमें 12 color है अगर आपको parrot green color पसंद नहीं है तो दूसरा भी कोई pick कर सकते है योग portion पे simple उनोंने हमको बहुत ही अच्छी nug जो रहते हैं उनको tuck करके दिया है साथ में अमरोइडी करके दिये black thread से बाके पूरा ही कुरता plane कुरता straight कुरता है दोनों साइड से slit आ रही है और इसका cotton fabric ना खादी cotton टाइपस है जिसमें lining lining दिख रही है और back side से पूरा ही plane है तो बहुत ही प्यारा कुरता है मैंने try on haul में कोई भी lining नहीं डाली है और ये मुझे बिलकुल भी transit नहीं लगा है अगर आपको लगे तो आप lining डाल सकते बट मुझे बिलकुल भी transit नहीं लगा है तो इसका भी exit price में आपको screen पर शुकर दूँगी तो देख लीजेगा ये ता मेरा आज का बहुत ही affordable price में under 300 में कुर्ती हाल आई होप आपको आज का हाल वीडियो बहुत पसंद आयो अगर वीडियो बहुत पसंद आयो तो प्लीज लाइक, शेर, सुब्सक्राइब करना ना भूलें आई होप आप सभी स्वास्त और बहुत जादा ही मस्त रहें बाई बाई, टेक क्यार